नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy पर। मैं हूं अंकित अवस्थी। आप लोग देख रहे हैं आज मेरे साथ में वो टाइटल जिसकी पूरी विश्व चर्चा कर रहा है। विश्व चर्चा क्या कर रहा है साथियों, आप लोगों को अपन ने मॉर्निंग वाले शो में भी बताया था और ये क्लियर करने का प्रयास किया था कि Kim Jong Un के बारे में खबरें आ रही हैं कि उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं है। स्वास्थ्य ठीक नहीं है तो पूरी दुनिया को उनकी चर्चा करने की क्या ज़रूरत है, ऐसी क्या आवश्यकता आ पड़ी? क्योंकि बहुत सारे राष्ट्र अध्यक्ष, अभी थोड़े दिन पहले बोरिस जॉनसन की तबीयत खराब हुई थी कोरोना के चलते, तब तो उन्होंने इतनी सुर्खियां नहीं बटोरी थी, बस इतनी सी न्यूज़ आई थी कि वो क्वारंटाइन हुए, इलाज हुआ, अब वो ठीक होकर के वापस वर्क पर आ गए हैं। ऐसा क्या है कि उत्तर कोरिया के तानाशाह, जिनका नाम Kim Jong Un है, इनकी तबीयत खराब हुई है और ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि अगर क्या होगा, एक बार के लिए ये सोचा जाए क्या होगा यदि वो ना बचे। अब अगर वो नहीं बचते हैं तो ये अपने आप में एक बड़ा चिंता का विषय उन सारे राष्ट्रों के लिए हैं जो चाहते हैं कि वो बचें, और अच्छी खबर उन राष्ट्रों के लिए है जो ये चाहते हैं कि वो ना बचें। कौन तो चाहता है, यानी कि कौन तो इस समय उनके पक्ष में माला जप रहा है और कौन उनके विपक्ष में माला जप रहा है, ये सारी बातें हम इस सेशन में करने वाले हैं। हमेशा की तरह जब आपको कोई सेशन बताएं तसल्ली से सुनिएगा। आज हम आपको इसमें कोरिया के वॉर की कहानी भी सुनाएंगे, आपको बताएंगे कि कैसे Kim Jong Un और इनके दादा दादा जो भी थे वो सब तानाशाह बने और तानाशाहों ने किस प्रकार से north korea को एक बैटलफील्ड बना के हमेशा से रखा है। मेरा नाम है अंकित अवस्थी, आप लोग देख रहे हैं मेरे साथ में स्पेशल सेशन हमेशा 5:30 बजे आप लोगों के लिए रोजाना आएगा, शाम 5:30 बजे wifistudy main channel पर। यदि आप मेरे साथ जुड़ करके SSC, CGL, CHSL, JE, steno, phase 8 इनकी तैयारी में जो आवश्यक geography, polity, economy, history, science, current affair पढ़ना चाहते हैं तो मेरा रेफरल कोड अंकित 10 लगा के आप मेरी क्लासेस एक्सेस कर सकते हैं। इसी के साथ साथ जो अन्य क्लासेस अन्य फैकल्टीज़ की उपलब्ध हैं, मैथ्स की, रीजनिंग की, करंट अफेयर्स की, वो भी आप लोगों को आसानी से उपलब्ध इसी सब्सक्रिप्शन पर हो जाएंगी। और हाँ, आप लोगों के लिए रोजाना मेरे द्वारा स्पेशल क्लासेस Unacademy पर ली जा रही हैं। आप देखना चाहते हैं कि Unacademy पर हम कैसे पढ़ाते हैं तो फ्री क्लासेस अवेलेबल हैं स्पेशल सेक्शन में, आप लोगों को Unacademy के SSC section में ये उपलब्ध हो जाएंगी। आइए बात करते हैं north korea की। मेरे प्यारे साथियों, north korea, जब हम भारत की बात करेंगे तो आप जब भारत का मैप देखें और उसे वर्ल्ड मैप में ढूंढें तो आपको पता चलेगा कि भारत के मैप से ईस्ट साइड में, यानी कि भारत के मैप से जब सीधे हाथ ईस्टर्न हाथ की तरफ चलेंगे, हम मैप को जब पढ़ते हैं वर्ल्ड मैप को, तो पढ़ने का तरीका कुछ इस प्रकार से होता है। कैसे? हम इस प्रकार से पढ़ते हैं, ऊपर होता है नॉर्थ, नीचे होता है साउथ, इधर होता है ईस्ट, इधर होता है वेस्ट।
तो भारत से जब आप ईस्ट की तरफ चलते हैं तो आपको यहाँ पर ये वाला पूरा एरिया दिखाई देता है। आप जैसे ही ये स्ट्रेट ऑफ मलक्का क्रॉस करके आते हैं, नीचे मिलता है South China Sea. South China Sea से जब आप ऊपर चले आते हैं तो आपको चाइना के दर्शन होते हैं। ये पूरा चाइना वाला एरिया जिसको येलो सी आप कहते हैं। अब ये दो जो क्षेत्र आपको दिखाई दे रहे हैं मैप के अंदर साफ रूप से, इनमें से एक क्षेत्र है उसका नाम है साउथ कोरिया और एक का नाम है north korea. अब हमारे दिमाग में पहला सवाल तो यही बनता है कि सर इनको कोरिया कोरिया नाम मिला हुआ है तो ये नॉर्थ और साउथ का क्या अंतर है, क्या दिक्कत है? और दूसरा, इन दोनों के बीच की जो रेखा है इसको क्या कहते हैं? मेरे प्यारे साथियों, इनके बीच की जो रेखा है इसे 38 पैरेलल कहते हैं। आएंगे इस बात को भी समझेंगे। और इसे DMZ के नाम से भी जानते हैं, डीमिलिटराइजेशन जोन के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर इन्होंने क्षेत्र बना रखे हैं जहां पर इनकी आर्मी खड़ी नहीं होगी। तो पहले मैं आप लोगों को ये समझाऊं कि north korea और साउथ कोरिया का इतिहास क्या है। उस इतिहास के बाद आपको प्रॉपर तरीके से आज का जो मुद्दा है ये अच्छे से समझ में आएगा। अगर आप लोगों को ये सेशन समझ में आए तो कृपया करके इसे और लोगों से भी जोड़ करके और लोगों को भी शेयर करिएगा। ध्यान से सुने मेरे प्यारे साथियों, असल में क्या हुआ कि जब आप लोगों को सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बारे में बताया जाता है तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर जैसे ही खत्म हुआ था 1945 के अराउंड, तो उस समय जो विजित राष्ट्र थे, यानी कि विजेता जो राष्ट्र बने थे, उन विजेता राष्ट्रों के अंदर दो क्षेत्र पर, मतलब विजेता राष्ट्रों के अंदर जो बड़ी शक्तियां बन के उभरे थे वो देश कौन थे, मैं आपको उनका नाम बताता हूं। एक का नाम था अमेरिका, जिसे आप जानते हैं। दूसरा था USSR, जिसे शायद आप ना जानते हो। क्यों? क्योंकि आज USSR exist ही नहीं करता है, क्योंकि वर्तमान में USSR 1991 में ही 15 देशों में टूट चुका है, जिसका आज जो ताज है वो रूस जो है अपने सर लेके चल रहा है। इतनी बात हम लोगों को पता होनी चाहिए। साथियों, बात थी 1945 की। 1945 में जब दुनिया वर्ल्ड वॉर से निकली ही थी तो उस समय एक खास खबर आप लोगों को पता चली होगी कि अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा और नागासाकी स्थानों पर मेरे प्यारे साथियों बम गिराए थे। कौन से बम गिराए थे? न्यूक्लियर बम गिराए थे। और वो इसलिए गिराए थे क्योंकि जापान जो था उसने इस पूरे कोरियन पेनिनसुला पर, ध्यान से समझना, बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, जापान ने पूरे कोरियन पेनिनसुला पर, इवन यहां से ऊपर होते हुए जापान ने आगे की तरफ बढ़ते हुए चाइना, इवन इंडिया तक पहुंचने का रास्ता साफ कर रखा था। यानी कि जापान एक बहुत बड़ी महाशक्ति बन के उभरा था जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर का टाइम चल रहा था। ये तो अंत में अमेरिका ने न्यूक्लियर बॉम्ब गिरा करके पूरा गेम ही बदल दिया, अदरवाइज जापान आज दुनिया की महाशक्ति होता।
तो ऐसी स्थिति में जो जापान का आधिपत्य था इस पूरे कोरियन पेनिनसुला के ऊपर, कौन सा कोरियन पेनिनसुला, पहले तो ये समझिए पेनिनसुला क्यों कहते हैं, क्योंकि ये तीन तरफ से पानी से घिरा है। देखिए येलो सागर से घिरा हुआ है, इधर की तरफ आप लोगों के ये वाली जो स्ट्रेट है कोरियन स्ट्रेट इससे है, और इधर की तरफ जापान सी से घिरा हुआ है। तीन तरफ से जो भी पानी के अंदर घिरी हुई आकृतियां होती हैं इन्हें हम प्रायद्वीप कहते हैं। तो ये जो कोरिया है ना बच्चों, ये चारों तरफ से तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है। इस पूरे पर भी किसका हक था? जापान का हक था। लेकिन चूंकि जापान ने फिर मतलब अपना एक तरह से मैच विड्रॉ कर लिया, युद्ध से हार करके पीछे आ गया। ऐसी स्थिति में मेरे प्यारे साथियों जब ये पीछे आया तो अब यहां एक स्थिति बन के आई, और वो क्या थी? north korea और साउथ कोरिया के बीच में बंटवारे की स्थिति आई। अब आप कहेंगे सर बंटवारा का क्यों होना था? साथियों हुआ क्या, आप लोगों को मैंने जैसा अभी बताया कि विजित राष्ट्रों में थे यूएस और यूएसएसआर। देखिए जीतने को तो विजित राष्ट्रों में फ्रांस भी था, जीतने को तो ब्रिटेन भी था, यूके भी था, लेकिन बड़ी प्रॉब्लम यह है कि ये इतने कंगाल हो चुके थे कि इनसे खुद की इकोनॉमी संभल जाए वही बहुत बड़ी बात थी। ऐसी स्थिति में यूएस और यूएसएसआर ने ही पूरी दुनिया को अपनी विचारधाराओं के हिसाब से चलाने का निर्णय लिया। यूएस की जो विचारधारा थी वो थी कैपिटलिस्ट विचारधारा, मतलब क्या हुआ, पूंजीवादी विचारधारा, अर्थात जो ज्यादा मतलब सामर्थ्यवान होगा वो कार्य करेगा और अपना आगे दाम पाएगा। यूएसएसआर की जो विचारधारा थी प्यारे साथियों, यह विचारधारा थी साम्यवादी विचारधारा। इसका मतलब क्या हुआ, सर्वहारा वर्ग शासन करेगा, अर्थात जितने भी संसाधन हैं उन पर सरकार का आधिपत्य होगा और कोई भी व्यक्ति यदि चाहता है कि उसे ज्यादा पैसे कमाने हैं तो विदाउट सरकार की परमिशन वो संभव नहीं होगा। यानी कि इस साम्यवादी विचारधारा की जो सबसे बड़ी कमी मानी जाती है वो ये होती है कि यहां पर अगर आपके पास सामर्थ्य है, पोटेंशियल है, टैलेंट है, तो भी आप कुछ नहीं कर सकते। और पूंजीवादी विचारधारा की ये कमी मानी जाती है कि यदि आप गरीब हैं, अगर आप मतलब संसाधनों की कमी वाले व्यक्ति हैं, तो आपकी केयर कोई नहीं करेगा। आपके पास पोटेंशियल है तो खुद करिए, नहीं तो मरने के लिए छोड़ दिए जाएंगे। ये दो हाश स्थितियां बताई जा रही हैं, बाकी तो आप समझदार हैं, आप समझ जाइएगा। पूंजीवादी और साम्यवादी, ये दो विचारधाराएं जो थी, ये दोनों लोग अपनी अपनी फॉलो करने लगे। ऐसी स्थिति में इन लोगों ने अपने अपने हिसाब से दुनिया को बांटना शुरू किया। बांटना शुरू किया यूएस ने और यूएसएसआर ने। आपको याद होना चाहिए इन दोनों की इसी विचारधारा की लड़ाई को हम शीत युद्ध के नाम से जानते हैं, अर्थात कोल्ड वॉर के नाम से जानते हैं। बेटा ठीक है, ध्यान से समझना, बहुत अच्छी स्टोरी है, जान के बहुत इंटरेस्ट आएगा, पर ध्यान से सुनते चलिएगा। शीत युद्ध अर्थात इसे हम क्या कहते हैं, कोल्ड वॉर कहते हैं। बच्चों इन दोनों के बीच कोल्ड वॉर चल रहा था। किस किस के बीच में? अमेरिका और यूएसएसआर के बीच में। किसके विचार, किसका कोल्ड वॉर था? विचारधाराओं की लड़ाई था। कब खत्म हुई? यूएसएसआर के समाप्ति के साथ। यूएसएसआर कब खत्म हुआ? 1991 में। लेकिन इस स्टोरी के बीच में कुछ बातें और जोड़ते हैं। क्या हुआ बेटा, जब यूएस और यूएसएसआर में जीत के बाद की दुनिया बंटने का निर्णय हुआ कि कौन किस हिस्से पर राज्य करेगा। देखिए दो बातें समझिएगा, जब आप कोई भी चीज जीतते हैं तो कुछ ट्रॉफी टाइप की चीज लेते हैं। तो ट्रॉफी के रूप में लोगों ने कहा कि चूंकि जापान ने अभी कोरियन पेनिनसुला जीता था, अब जापान पीछे हट चुका है, तो हम इस पूरे कोरियन पेनिनसुला को दो भागों में बांटते हैं। दो भागों में बांटा गया, किसको? कोरिया को। किस किस भागों में बांटा गया बेटा? दो भागों में बांटा गया। देखिए मैप के आधार पर समझने का प्रयास करिए। ऊपर की तरफ होता है तो नॉर्थ कहलाता है, नीचे की तरफ होता है तो साउथ कहलाता है। तो भैया जैसे ही इनके बीच युद्ध समाप्त हुआ, ऊपर का हिस्सा north korea कहलाया और नीचे का हिस्सा साउथ कोरिया कहलाया, यानी कि इसे दो हिस्सों में बांट दिया गया। अब आप पूछेंगे फिर सर ये दो हिस्से गए किसके पास? बच्चों ये जो ऊपर वाला हिस्सा है इसका मालिक बना साम्यवादी विचारधारा वाला रूस। ध्यान से समझना, ये इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। ये रहा रूस। इसने क्या कहा कि हम अपनी विचारधारा को यहां चलाएंगे। कहां पर? north korea में। साउथ कोरिया में क्या हुआ बच्चों? साउथ कोरिया में अमेरिका ने कहा कि हम लोग अपनी विचारधारा अर्थात पूंजीवादी विचारधारा चलाएंगे। इन दोनों के मध्य में बांटा किस आधार पर गया? 38 पैरेलल करके इन दोनों के बीच में बॉर्डर खींच दिए गए, यानी कि इसको दो हिस्सों में बराबर बराबर बांट दिया गया। एक हिस्से के मालिक हो गए साम्यवादी विचारधारा वाले। कौन कौन थे साम्यवादी विचारधारा वाले, अब उन्हें समझिए बच्चों। एक था चाइना, ये भी साम्यवादी यानी कम्युनिस्ट विचारधारा वाला, और ये था रशिया, ये भी कम्युनिटी विचारधारा वाला। ये कम्युनिस्ट विचारधारा वाले दोनों राष्ट्रों ने north korea के ऊपर अपना आधिपत्य एक तरीके से वैचारिक रूप से आधिपत्य स्थापित कर लिया, और यहाँ के जो राजा बनाए गए या फिर यहाँ का जो प्रधान बनाया गया उसे भी इस प्रकार का व्यक्ति बनाया गया जो यहाँ पर साम्यवादी कार्य कर सके, कम्युनिस्ट कार्य कर सके। इतनी बात समझ में आ गई। कम्युनिस्ट कार्य का मतलब क्या होता है? जितने भी संसाधन हैं वो सरकार के अधीन होते हैं, लोगों को तो केवल जीने भर का काम दिया जाता है। इसीलिए आप लोग जानते हैं कि जहां पर हम तानाशाह की बात करते हैं Kim Jong Un की, वो कम्युनिस्ट विचारधारा के तानाशाह हैं, जिनकी वजह से यहां का कुछ भी न्यूज बाहर निकल के नहीं आता, यहां पर कोई भी एक्स्ट्रा प्राइवेट काम नहीं होता, जो भी काम होते हैं वो सरकार के अधीन ही होते हैं। ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। दूसरी तरफ था साउथ कोरिया, जिसके अंदर कैपिटलिस्ट विचारधारा अपनाई गई और साउथ कोरिया बन गया। अब आपके दिमाग में यह समझ में आ जाना चाहिए कि ये दो राष्ट्र कैसे बने। अब इन दो राष्ट्रों को समझने के लिए मैं आपके सामने एक बार के लिए ये वाला लीडर बोर्ड भी लेके आया हूं, जरा इस लीडर बोर्ड को देखें आप। यहां पर इन सारों की एक फैमिली ट्री है। साथियों ये है किम उल संग, जो कि north korea जब कभी देश हुआ करता था तो सबसे पहले संस्थापक सदस्य जो थे ये किम अल संग थे, जिनकी अभी हाल ही में 104वीं वर्षगांठ मनाई गई थी, 108वीं वर्षगांठ मनाई गई थी, जिस पर इन्होंने खुशी के अंदर अभी 15 अप्रैल को ही इन्होंने खुशी में मिसाइल दाग दी थी। किन्होंने? इनके पोते ने। कौन है इनका पोता? Kim Jong Un, जो इनके पोते हैं इन्होंने। इतनी बात समझ में आई। अच्छा, दूसरी तरफ देखिए, इन संघ के दो बेटे हुए, इनके बच्चों का, इनके बेटे कौन कौन हुए? किम अल संग के दो बेटे हुए, मतलब दो बच्चे हुए, एक का नाम था Kim Jong इल और एक का नाम था किम क्योंग हुई। ये दो बच्चे थे इनके। इनमें से जो Kim Jong इल हैं, इनके बेटे थे Kim Jong Un. अब देखो ध्यान से, इनके दो बच्चे थे, एक बेटा एक बेटी। ये जो बेटी है ना, मतलब ये हुई इसकी बुआ। इतनी तो रीजनिंग आप लोगों ने पढ़ी ली होगी। ये हुई इनकी बुआ, किनकी? Kim Jong Un की बुआ। ये जो बुआ थी ये असल में यहाँ की आर्मी में बहुत ही पावरफुल पद पर थी। इन जो बुआ जी हैं, इन बुआ जी के फूफा, मतलब इसके Kim Jong Un के जो फूफा हैं जिनका नाम है जांग सुंग टेक, ये भी कभी बहुत पावरफुल व्यक्ति हुआ करते थे north korea के शासन में। लेकिन इनके ऊपर आरोप लगा कि इन्होंने सत्ता पलटी का, यानी कि तख्ता पलट का प्रयास किया। तो भाई किसकी तख्ता पलट करने की कोशिश की इन्होंने? तो ये जो भैया इनके भाई हैं, कौन? Kim Jong इल, ये जब राजा बने तो बोले ये कब राजा बने? ये तब बने जब ये वाला वॉर शुरू हुआ। कौन सा वॉर शुरू, मतलब सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ, जब north korea और साउथ कोरिया को बांटा गया, उस समय जो राजा बनाए गए वो कौन थे? Kim Jong इल थे। Kim Jong इल को मारने की, यानी कि इनके खिलाफ विद्रोह करने की सजा के चलते इनको निपटा दिया गया, मार दिया गया। अब बच गई बुआ जी। अब ये जो बुआ जी हैं जिनका पद बहुत ही इंपॉर्टेंट हुआ करता था मेरे प्यारे साथियों, इन बुआ जी के हाल ही में बहुत बार फोटो इनके साथ देखे गए हैं, Kim Jong Un के साथ। मतलब ये समझा जा रहा है कि बुआ जी का भी समर्थन प्राप्त था किनको मरवाने ने, किनको मरवाने में? फूफा जी को मरवाने में। क्यों? क्योंकि फूफा जो थे उन्होंने बुआ के भाई को मरवाने में मदद की थी। इसका मतलब बुआ जी की जो सत्ता में पकड़ है वो बड़ी मजबूत है, ऐसा कहते हैं सोर्स। आज भी Kim Jong Un के बारे में यही कहा जाता है कि इन्होंने, अच्छा, अब Kim Jong इल के जो बच्चे हुए उनमें से एक का नाम है उन, जो कि अभी राष्ट्राध्यक्ष हैं यहाँ के, एक का नाम है चुल, एक का नाम है नाम। ठीक है भाई, इन चीजों को आप ध्यान से समझते चलिए। इनकी हुई पत्नी कौन, जिनका नाम है री सोल जू, और इनकी बहन जिनका नाम है किम यो जोंग। अब बोले सर इनका नाम को क्या क्रम है, आइए तो जरा इधर देखते हैं। ये पूरा फैमिली ट्री एक बार और ध्यान से देखें। देखो भाई, 1912 से 1994 तक इन्होंने राज किया था किम अल संग ने।
1948 तक राज किया। 1948 के बाद 1948 से लेके 1994 तक जो है ये Kim Jong इल ने शासन किया। Kim Jong इल के बेटे हुए Kim Jong Un, जो कि 2011 से शासन में है। मेरे प्यारे साथियों, हमने आपको बता दिया, ये रही बुआ जी जो अभी बची हुई हैं, ये रहे फूफा जी जिन्हें निपटा दिया गया। अब ये जो भाई बहन हैं इनके बारे में सुन लीजिएगा। Kim Jong Un की जो बहन है उनका नाम क्या है? किम सुल सोंग। ये जो हैं ये पूरे टाइम में इनके साथ ही रहती हैं। किनके साथ में रहती हैं? Kim Jong Un के साथ रहती हैं। और जो ये भाई वगैरह और दिख रहे हैं ना आप लोगों को, कौन कौन से, ये जो दिखा आपको Kim Jong नाम, इनको साहब Kim Jong Un ने मरवा दिया। कब मरवा दिया? 2017 में ही मरवा दिया। क्यों मरवा दिया? क्योंकि साहब इनके ऊपर कोई एलिगेशन लगा था। अब एलिगेशन था ये तो ईश्वर जाने, लेकिन वास्तविकता तो यही है कि इन्हें अपने प्रतिद्वंदी ये लगते होंगे, तो एक तरीके से इन्होंने अपने बड़े भाई को मरवा दिया। तो वर्तमान में 1984 में पैदा हुआ Kim Jong Un यहाँ का तानाशाह बना हुआ है। इस तानाशाह की शादी होती है री सोल जू के साथ और ये अपने 3 बच्चे रखते हैं। लेकिन ये बच्चे चूंकि पहली संतान इनकी 2010 में पैदा हुई है, तो अभी टेक्निकली वो 10 साल के हैं और शासन संभालने की स्थिति में नहीं है। यदि Kim Jong Un को कुछ होता है तो इस स्थिति में दो प्रबल दावेदार समझे जा रहे हैं। कौन कौन? एक तो बुआ जो कि बहुत समय से पावर में रही है, किम क्योंग हुई, और दूसरी ये बहन किम सोंग सोंग, किम सुल सोंग। ये दो मेरे प्यारे साथियों, हाँ इनके नाम कैसे बने हैं ये तो खैर ईश्वर ही जाने, लेकिन ये प्रमुख नाम है जो आप लोगों को पता चलने चाहिए, ठीक है ना। बुआ के बच्चे कहाँ हैं बेटा? फूफा जी निकल लिए थे ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब हम आपको यहां से आगे की बात बताते हैं जो और ज्यादा इंटरेस्टिंग है। अब इंटरेस्टिंग बात क्या है जरा उसे समझिएगा बेटा। अब क्या होता है कि ये जो हमने आपको अभी north korea और साउथ कोरिया बताए थे, इन दोनों राष्ट्रों का निर्माण कर दिया गया। 1945 के अंदर वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ और खत्म होने के बाद में north korea और साउथ कोरिया को एक रेखा जिसे 38 पैरेलल कहते हैं, इसके नाम से सेपरेट कर दिया गया। एक हो गया north korea और नीचे दूसरा हो गया साउथ कोरिया, ठीक है बेटा। इन दोनों को सेपरेट कर दिया गया। अब जब सेपरेट कर दिया गया तो ऊपर वाले हिस्से के ऊपर कंट्रोल स्थापित करना शुरू किया किसने? रशिया ने और चाइना ने, और नीचे वाले हिस्से पर शासन करना शुरू किया जा आपके अमेरिका ने, यानी कि उनकी विचारधारा ने। अब क्या होता है साथियों, 1948 में इनके बीच की जो बॉर्डर रेखा बनाई गई, इस बॉर्डर रेखा को हमने 38 पैरेलल के नाम से जानना शुरू कर दिया। अब क्या होता है, यहां से आगे एक बहुत बड़ी स्थिति क्रिएट होती है और वो क्या होता है मेरे प्यारे साथियों, सन 1950 में 25 जून 1950 में north korea की ये जो आर्मी है, north korea जिसके ऊपर किसका हाथ है, चाइना का और रशिया का हाथ है, ये आर्मी north korea से 38 पैरेलल को क्रॉस करके साउथ कोरिया में आ जाती है। ध्यान से समझना, यहीं से सारी की सारी बात बिगड़ती है। क्या हुआ, north korea से सारी की सारी जो आर्मी है ये क्रॉस करके किधर चल देती है, साउथ कोरिया की तरफ चल देती है। और एक बात ध्यान से समझना, इस north korea का समर्थक कौन था? सोवियत यूनियन और चाइना थे। इनके समर्थन के कारण ये वाली बात हुई। साउथ कोरिया का पक्षधर कौन था? अमेरिका। अमेरिका समझदारी किया और वो क्या किया, अमेरिका गया यूनाइटेड नेशंस, और यूनाइटेड नेशन जाकर के लगभग 21 देशों की सेना को कलेक्ट किया जो कि यूएन के पक्षधर थे। उनको इकट्ठा किया और कहा कि देखो भाई, बात ऐसी है कि हमने जब पीस स्थापित की थी तो north korea और साउथ कोरिया बनाए थे, तो फिर क्या कारण है कि north korea साउथ कोरिया में एंट्री कर रहा है। ऐसी स्थिति में 21 देशों की सेना आती है साउथ कोरिया की मदद करने, और मदद करती है और करके मेरे प्यारे साथियों यहां से पूरे north korea को, यानी पूरी north korea की सेना को पीछे सरका देती है। सरकाती कितना दूर तक है इसका अंदाजा आप इस बात से लगा लो कि यहां से साउथ कोरिया की सेना इन्हें पीछे हटाते हुए ले जाती है, और यहां तक असल में तो वो अमेरिका की सेना है, और हटाते हटाते मेरे प्यारे साथियों यहां पर एक नदी है जो कि चाइना और north korea के बीच बॉर्डर बनाती है, जिसका नाम है यालू नदी। उस यालू नदी तक ये सेना जो है ये पहुंच जाती है। कहां तक पहुंच जाती है? यालू नदी तक। लेकिन अब अभी तक north korea अकेला लड़ रहा था, चाइना और रशिया ने तो केवल आशीर्वाद दे रखा था। ऐसी स्थिति में चाइना भी अब युद्ध में उतर जाता है। चाइना जैसे ही युद्ध में उतरता है, साउथ कोरिया की सेना वापस पीछे हटना शुरू होती है, और अंत में जाकर के ये जो साउथ कोरिया वाला 38 पैरेलल है, यहां जाकर के ये सेना जाके रुक जाती है। यालू नदी के पास पहुंचने के बाद ये सेना जो है वापस रिट्रीट करती है और रुकती है। 1953 तक चले युद्ध में जाकर के फाइनली ये लोग जो हैं ये कहां जाके रुक गए? अल्टीमेटली 38 पैरेलल पर रुक गए। और इनने एक चीज डिसाइड करी, और वो क्या चीज डिसाइड करी कि यहां के बाद अब एक ऐसा क्षेत्र बनाएंगे जहां पर ना तो north korea की सेना होगी ना साउथ कोरिया की। एक तरीके से इन्होंने बॉर्डर को बड़ा बना दिया जिसे डीमिलिटराइजेशन जोन DMZ कहा जाता है। तो 38 पैरेलल किन दो देशों के बीच की सीमा है? तो north korea और साउथ कोरिया के बीच की सीमा है। कोरियन वॉर कितने साल चला? तो 50, 51, 52, 53, 4 साल चला। युद्ध के परिणाम क्या निकले? युद्ध के परिणाम वहीं की वहीं वापस आके दोनों खड़े हो गए। इसकी वास्तविक परिणति क्या निकली? वास्तविक परिणति दो पावरफुल सत्ताओं के बीच में द्वेष की भावना पनप गई। एक हो गई रशिया और चाइना एक तरफ हो गए, अमेरिका और यूरोपियन कंट्री एक तरफ हो गए। तो वर्तमान में अगर आप समझते हैं कि आज की स्थिति में north korea के लिए अमेरिका क्या है, तो आपको समझ में आना चाहिए कि north korea के लिए अमेरिका एक दुश्मन है। क्यों? क्योंकि उसी के कारण उसने साउथ कोरिया को मतलब जीत नहीं पाया था। यही ये स्थिति है जिसके कारण पूरी दुनिया, और हाँ तब से लेकर के ये जो आपको दिख रहे थे पापा चाचा वगैरह जितने भी लोग थे, इनका शासन उस समय इनका शासन था, अब इनका शासन है। इन्होंने पूरी तरीके से इस क्षेत्र के अंदर अस्थिरता बरपाई हुई है। मतलब जब भी इन्हें कुछ करना होता है तो ये साउथ कोरिया के ऊपर बम धमाके करते रहते हैं, इनके बीच में बिल्कुल क्रॉस बॉर्डर फाइटिंग चलती रहती है। उम्मीद है मेरे प्यारे साथियों आप लोगों को प्रॉपर तरीके से ये स्टोरी समझ में आई होगी जो मैंने आपके सामने ब्रीफ की है। अगर समझ में आई हो तो एक बार के लिए थम्स अप करके मुझे बताना कि कुछ समझ में आया क्या। अब मैं आपसे केवल इतना पूछूंगा कि अगर Kim Jong Un नहीं रहते तो क्या होगा? तो संभव है कि उनकी बहन या बुआ उनमें से कोई जाके तानाशाह बने, या फिर यह भी संभव है कि उनके परिवार मतलब उनके सम्राट में से ही कोई कैबिनेट बन जाए जो इसका शासन करे। लेकिन इतना तय है कि परिस्थितियां वैसे ही रहेंगी, क्योंकि यहां पर साम्यवादी विचारधारा है जो चाइना और रशिया के द्वारा समर्थित है। अर्थात इतना कहा जा सकता है कि इनके मरने से एक दिन न्यूज जरूर बनेगी, लेकिन परिवर्तन इस क्षेत्र में आ जाए ये अपेक्षित नहीं है, क्योंकि जिस देश की स्थापना ही इस आधार पर हुई हो, किस आधार पर हुई हो कि वहां पर विचारधाराओं की ही लड़ाई हो, तो वहां से कुछ और अच्छा एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता। अर्थात इस क्षेत्र के अंदर अस्थिरता का जो कारण है, बस ये जरूर है कि कोई कम सनकी आ जाए जो अपने भाइयों को ना मारे, या फिर कोई ऐसा आ जाए जिसकी वजह से कुछ अमन शांति जो है वो इस क्षेत्र में स्थापित की जाने की उम्मीदें की जा सके। उम्मीद है मेरे प्यारे साथियों आप सभी साथियों को, हाँ आप सभी साथियों को, अब आप एक कई विद्यार्थी पूछ रहे हैं कि उनकी वाइफ को कोई सत्ता क्यों नहीं मिली, क्योंकि वाइफ के ऊपर इनको बिलीव नहीं है। ठीक है बेटा, चलिए तो यहां पर होती है कहानी खत्म। कहानी को बाद में आप मेरे साथ जुड़ने के लिए मेरे Telegram group GK by Ankit Awasthi sir पर मुझसे जुड़ सकते हैं। 98,000 विद्यार्थी यहाँ जुड़े हुए हैं। मेरे क्लास का नोटिफिकेशन यहाँ डाल देता हूँ, यहाँ पर भी जुड़ सकते हैं। 22,000 विद्यार्थी जुड़े हुए हैं। टेलीग्राम चैनल है अंकित अवस्थी सर के नाम से। मेरे साथ एसएससी में पढ़ना चाहते हैं तो मेरा रेफरल कोड अंकित 10 लगा के मेरी क्लास एक्सेस करें। यदि आप लोग अपने भविष्य में मतलब डिफेंस सर्विसेज की तैयारी का सोच रहे हैं तो wifistudy defence को सब्सक्राइब करें। लाइव टेस्ट देना चाहते हैं तो wifistudy live test को सब्सक्राइब करें। अपने छोटे भाई बहनों को 9th से लेकर 12th तक की CBSE की क्लासेस पढ़ाना चाहते हैं तो उनके लिए Unacademy से CBSE का मात्र 99 रुपीज में प्रमोशनल सब्सक्रिप्शन परचेज कर लें। Thank you so much.